नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके ही अपने YouTube channel fantasy ustad 2.0 में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं कवर करूंगा एशिया कप का फर्स्ट मुकाबला, यानी कि पाकिस्तान वर्सेस नेपाल के बीच में। दोस्तों ये मुकाबला खेला जाएगा मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम पाकिस्तान में। सो गाइस देखो यार, पाकिस्तान का तो होम ग्राउंड है और आप नेपाल की कंडीशन भी जानते हो, अभी नेपाल की कंडीशन क्या है, इतना अच्छा कोई प्लेयर है नहीं नेपाल की टीम में, ठीक है। बट गाइज <clears throat> जो है इस मैच में ग्रैंड लीग के 90% चांसेस है कि दोस्तों हम ग्रैंड लीग इस मैच में जीतेंगे। उसके अलावा भाई लोग आपको जो है इस वीडियो में मैं ए टू जेड सारी चीज़ें कवर करूंगा जो जो आप लोगों को जानना जरूरी है इस मैच के लिए। Player wise analysis, pitch report, recently form, head to head record, grand league और स्मॉल लीग की टीम है। दोस्तों आपको सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूं गाइस, तो वीडियो को पूरा देखना। और दोस्तों अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही दोस्तों बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारे द्वारा अपलोड किया जाने वाला वीडियो गाइस सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। सो दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे एनालिसिस वाला पार्ट, जहां पर दोस्तों मैं आपको head to head record, recently form, player wise analysis और पिच रिपोर्ट बताऊंगा। उसके बाद गाइज मैं आप लोगों को स्मॉल लीग की और ग्रैंड लीग की मेरी टीमें कैसे होने वाली हैं दोस्तों वो भी बताऊंगा, और दोस्तों आपको अपनी टीमें कैसे बनानी चाहिए वो भी बताऊंगा। सो गाइज वीडियो को पूरा देखना। और दोस्तों अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों टेलीग्राम पर ही आपको सारे हमारे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन, फ्री की प्राइम टीम है और दोस्तों बहुत कुछ जो जो दोस्तों इंपॉर्टेंट है सारे नोटिफिकेशन आपको दोस्तों हमारे टेलीग्राम पर ही मिलेंगे। सो गाइज टेलीग्राम से जुड़ने के लिए आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना होगा, जहां पर आपको एक लिंक मिलेगी, उस लिंक पर क्लिक करके दोस्तों डायरेक्ट आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हो। सो दोस्तों पीछे एलसीडी लगाकर दोस्तों विराट कोहली ने 2018 में ये किया था, पाकिस्तान में 2019 में। Guys doesn't matter guys, player की रिसेंटली फॉर्म और पिच रिपोर्ट अगर आपको एक्यूरेट पता है तो गाइज आप लोग ग्रैंड लीग एक टीम के एक टीम के साथ भी आप ग्रैंड लीग जीत सकते हो। सो गाइज वीडियो को पूरा देखना, प्लेयर वाइज एनालिसिस भी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो दोस्तों आप देख लीजिए, सबसे पहले यहाँ पे मैं साइड में स्क्रीन कर लेता हूँ अपनी चालू। भाई लोग आप यहाँ पे देख लीजिए साइड में हमारी स्क्रीन हो चुकी है चालू। और दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं सबसे पहले आप लोगों को रिसेंटली फॉर्म दिखाता हूँ पाकिस्तान और नेपाल की। दोस्तों इन्होंने पाकिस्तान ने और नेपाल ने जो अपनी लास्ट के फाइव ओडीआई मुकाबले खेले हैं, इसमें दोस्तों पाकिस्तान की टीम ने चार मैच जीते हैं पाँच में से, और नेपाल की टीम ने दोस्तों पाँच में से दो मुकाबले जीते हैं, ठीक है। दोस्तों पिछले साल ये जो टूर्नामेंट है दोस्तों टू टी ट्वेंटीज़ के दोस्तों फॉर्मेट में हुआ था, यानी कि बीस बीस ओवर के फॉर्मेट में हुआ था। बट इस साल दोस्तों ये मुकाबला पचास पचास ओवर के फॉर्मेट में हो रहा है, यानी कि ओडीआई मुकाबले हैं, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा रिसेंटली फॉर्म ओडीआई की इन दोनों टीमों की कुछ इस प्रकार से है। और गाइज वेन्यू की मैं बात करूँ तो मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम मुल्तान का ये मैदान है। बैटिंग फ्रेंडली पिच है गाइज, पेसर्स को यहाँ पे हेल्प मिलेगी, रेनी सीजन रहेगा थोड़ा सा, ठीक है, बारिश हो सकती है। बट गाइज देखो एशिया है तो एशिया मतलब कि पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, ठीक है, ये सब टीमें दोस्तों इसमें जो है भाग लेंगे। और दोस्तों एशिया में अभी आपको पता है वेदर कैसा है, यानी कि बारिश होने की थोड़ी संभावना है यहाँ पे, ठीक है। और गाइज अगर एवरेज एवरेज की बात करूँ तो टू थर्टी नाइन का यहाँ पे एवरेज स्कोर बनता है। पेसर्स ने गाइज यहाँ पे फोर्टी वन विकेट निकाले हैं और स्पिनर्स ने थर्टी सेवन विकेट निकाले इस ग्राउंड पर, यानी कि पेसर्स दोस्तों आप लोगों को ज़्यादा विकेट निकालते हुए नजर आएंगे। यहाँ से हरीश राउत, नसीम शाह, शाहीन शाह अफरीदी। और दोस्तों अगर मैं पाकिस्तान की तरफ से बात करूँ तो, अगर मैं दोस्तों नेपाल की तरफ से बात करूँ तो आपको डी सिंह डी सिंह एरी और संदीप लामिछाने सबसे ज़्यादा विकेट लेते हुए देख सकते हैं। सो गाइज ये हो गई दोस्तों रिसेंटली फॉर्म इनकी। अब दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा देख लीजिए वेन्यू के बारे में। दोस्तों देखिए तो one toss winner up to bat first hundred percent, यानी दोस्तों जो भी टीम यहाँ पे टॉस जीतती है वो हंड्रेड परसेंट ऐसा हुआ है कि बैटिंग ही चुनती है, ठीक है। और जो बैटिंग चुनती है वो सिक्स सत्तर बार, यानी कि सात में दस में से सात में जीतती भी, यानी कि यहाँ पे चेंज नहीं होता है इस ग्राउंड पर, ठीक है। अब दोस्तों top player at this venue देख लीजिए, यानी कि इस वेन्यू पर जो टॉप परफॉर्मर प्लेयर है आप उनको देख लीजिए। इमामुल हक, बाबर आजम, फ़खर जमान, मोहम्मद नवाज, शादाब खान और हरीश राव। दोस्तों ये छह प्लेयर ऐसे हैं जो आपकी टीम में हंड्रेड परसेंट होना चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों प्लेयर वाइज एनालिसिस देख लो आप। फ़हीम असलम सबसे पहले देख लो, एक मैच खेला है इस जो है ग्राउंड पर और वो सिक्सटी एट पॉइंट के साथ ये ड्रीम टीम में था, ठीक है। तो जो बंदे दोस्तों इंपॉर्टेंट है मैं आपको वही दिखाऊंगा यहाँ पे। और ड्रीम टीम, ये जो येलो कलर का मार्क रखा हुआ है ड्रीम टीम है। यहाँ से दोस्तों आर के पौडल दोस्तों पाँच में से सिर्फ एक बार ड्रीम टीम में आया है। ज्ञानेंद्र झा, ठीक है, पाँच में से पाँच मैच में दोस्तों ये ड्रीम टीम में रहा है, हर बार दोस्तों इसने पॉइंट दिए हैं। एस कामी पाँच में से दोस्तों चार बार चार बार ड्रीम टीम में आए हैं। मोहम्मद वसीम जूनियर दो बार ड्रीम टीम में आए हैं। इफ्तिखार अहमद दोस्तों दो बार ड्रीम टीम में आए हैं और आसिफ शेख एक बार ड्रीम टीम में आया। दोस्तों देखो ये जो येलो कलर का यहाँ पे मार्क दिख रहा है ना, ये ड्रीम टीम के मार्क है, यानी कि जो एक करोड़ वाली टीम बनी है ना उतनी बार दोस्तों ये प्लेयर इसमें आए हैं। दोस्तों संदीप लमिछाने लास्ट के पाँच फाइव मुकाबलों में से दोस्तों तीन मुकाबलों में ड्रीम टीम में आया है। फ़खर जमान लास्ट के पाँच मुकाबलों में से एक बार ड्रीम टीम में आया है। मोहम्मद नवाज दोस्तों दो बार ड्रीम टीम में आया है। नसीम शाह दोस्तों चार बार ड्रीम टीम में आ गया है अभी अभी, लास्ट के पाँच मुकाबलों की मैं बात कर रहा हूँ। के ब्रूटल दोस्तों लास्ट के पाँच मुकाबलों में से तीन बार ड्रीम टीम में है। के मल्ला दोस्तों लास्ट के पाँच मुकाबलों में से दो बार ड्रीम टीम में है और के सी करण लास्ट के पाँच मुकाबलों में से दोस्तों चार बार ड्रीम टीम में है, ठीक है। अब गाइज यहाँ पे आप देख लो ये पाकिस्तान की रिसेंटली फॉर्म बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म है दोस्तों इन लोगों की, ठीक है। सो गाइस सबसे पहले आप यहाँ पे देख लीजिए शाहीन शाह अफरीदी पाँच में से पाँच मुकाबलों में ड्रीम टीम में है। शादाब खान पाँच में से चार मुकाबलों में ड्रीम टीम है। मोहम्मद रिजवान गाइज आप यहाँ पे देख लीजिए लास्ट के पाँच मुकाबलों में से तीन मुकाबलों में ड्रीम टीम है। बाबर आजम लास्ट के पाँच मुकाबलों में से तीन मुकाबलों में ड्रीम टीम में है। इमाम उल हक लास्ट के पाँच मुकाबलों में आप देख लो इनका स्कोर भी बढ़िया है। हरीश राउफ ये दोस्तों ग्रैंड लीग विनर प्लेयर है और डी सिंह एरी ये भी दोस्तों ग्रैंड लीग विनर प्लेयर है, ठीक है। सो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितने शानदार तरीके से जो है मैंने आपको बताया है कि पॉइंट बाईस गाइज कितने पॉइंट आप लोगों को ड्रीम टीम के लिए इन्होंने दिए हैं प्लेयर्स ने। तो दोस्तों मुझे लग रहा है कि आप लोगों को दोस्तों समझ में आ गई होंगी जो है दो चीज़ें जो मैंने समझाई, एक तो पिच रिपोर्ट और दोस्तों प्लेयर वाइज एनालिसिस, यानी कि रिसेंटली फॉर्म क्या है बंदों की, ठीक है। अब गाइस डायरेक्ट हम ड्रीम इलेवन पर चलेंगे। ड्रीम इलेवन पर दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आपको अपनी स्मॉल लीग की ग्रैंड लीग की टीम में क्रिएट करना है। दोस्तों ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं करूंगा। गाइस अगर आपको प्रेडिक्शन अच्छा लग रहा हो और दोस्तों आप लोगों को लग रहा हो कि नहीं यार सचिन भैया मेहनत करते हैं, तो दोस्तों मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और साथ ही दोस्तों कमेंट बॉक्स में आप ये ज़रूर बताना कि आज कौन सी टीम जीतने वाली है। सो दोस्तों आप यहाँ पे देख लीजिए सबसे पहले नेपाल और पाकिस्तान का ये मुकाबला है, ठीक है। सो यहाँ पे दोस्तों अगर मैं बात करूँ सबसे पहले स्मॉल लीग की, तो दोस्तों स्मॉल लीग के लिए आ, मैं सबसे पहले <clears throat> यहाँ पे गाइस स्मॉल लीग के हिसाब से टीम बनाऊंगा। सो गाइस सबसे पहले मोहम्मद रिजवान को लूँगा अपनी विकेट कीपर सेक्शन से। उसके बाद गाइस बाबर आजम, इमाम उल हक और फ़खर जमान को मैं पिक करूँगा, ठीक है। उसके बाद गाइस मैं शादाब खान को, डी सिंह एरी को, मोहम्मद नवाज़ को पिक करूंगा और दोस्तों यहाँ से मैं बॉलिंग सेक्शन में शाहीन शाह अफरीदी, लमी चाने और हरीश राव को पिक करूंगा, ठीक है। तो गाइस कुछ इस प्रकार से हमारी टीम दिखेगी। अब दोस्तों हमको यहाँ से एक बैट्समैन लेना है, तो यहाँ से मैं एक बैट्समैन और लूँगा, जी झा को यहाँ से मैं पिक करूँगा। तो गाइस देखो यार ये जो है टीम पाकिस्तान के फेवर में है पूरी हंड्रेड परसेंट, क्योंकि आप भी जानते हो यार कि पाकिस्तान यहाँ पे मैच को जीतेगी और एक दो विकेट गिरा के दोस्तों यहाँ पे पाकिस्तान अगर पहले बैटिंग करती है या फिर बाद में भी बैटिंग करती है तो चेस कर लेगी आराम से, ठीक है। तो दोस्तों देखो इस प्रकार से हमको अपनी स्मॉल लीग की टीम बनाना, इसी प्रकार से दोस्तों हम ग्रैंड लीग की टीम भी क्रिएट कर सकते हैं इसी बेस पर कि हम नेपाल को दोस्तों यहाँ पे हरा रहे हैं और पाकिस्तान को जिता रहे हैं। बट गाइज एक टीम कम से कम एक या दो टीम आपको नेपाल के फेवर में भी बनानी पड़ेंगी, यानी कि आपको नेपाल का फेवर करते हुए दो टीमें बनानी पड़ेंगी। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, आप यहाँ पे नेपाल के आठ सात प्लेयर लेंगे और पाकिस्तान के चार प्लेयर लेंगे, ठीक है। सो आप इस प्रकार से भी कुछ टीमें क्रिएट कर सकते हो अपने जो है नेपाल के फेवर में। और दोस्तों इस प्रकार की टीमें आपको कभी कभी ग्रैंड लीग भी जिता देती है। तो दोस्तों देखो यार ये तो हमारी सारी डमी टीम है, फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम पर ही मिलेगी, तो टेलीग्राम से जरूर ज्वाइन हो जाइए। दोस्तों देखो जैसे मैंने आपको ये टीम बना के बताई है, आप इस प्रकार से आप नेपाल के फेवर में भी टीम बना सकते हो। सो कम से कम एक या दो टीमें आपको नेपाल के फेवर में भी बनानी है। और गाइस अगर आपको अपनी खुद की टीम बनाना आता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं आता है तो दोस्तों मैं यहाँ पे बैठा हूँ, आपको बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। गाइज अगर आपको टीम बनाना आता है तो अच्छी बात है, नहीं आती तो दोस्तों मैं बैठा हूँ यहाँ पे, बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे दोस्तों आपको मेरा मोबाइल नंबर मिलेगा, व्हाट्सएप नंबर, आप वहाँ पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। सो गाइज इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care of guys, love you all.